जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, असिस्टेंट लोको पायलट RPF और रेलवे पुलिस फोर्स यानी जीडीसीए के तहत जो होने वाली वैकेंसी है, इन तीनों एग्जाम के तहत, उसमें अगर साइंस के पोर्शन के कंप्लीट रिवीजन के लिए मैं अभिषेक आपके सामने हाजिर हूं पूरी एनर्जी के साथ एक जबरदस्त सेशन के लिए। महेंद्र जी, स्काई ट्रकर, सुगंधा कुमारी, सोनी, सभी लोगों का स्वागत है आज की क्लास में। ये क्लास जो है रेडियो धर्मिता की क्लास है, रेडियो एक्टिविटी की क्लास है। और आप जानते हैं असिस्टेंट लोको पायलट RPF के लिए जो चैप्टर वाइज रिवीजन चल रहा है, जिसमें केमिस्ट्री में आज हम लोग POLYMER और RADIOACTIVITY दो चैप्टर का रिवीजन करने वाले हैं। तो भाई आज आपकी एनर्जी कैसी है, एक बार बताइए। हर हर महादेव के साथ लेकर चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन के तरफ। और पहले क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, पहले क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा देखिएगा। यह है रेडियो सक्रियता का आविष्कार किसने किया था? रेडियो सक्रियता का आविष्कार किसने किया था? चार ऑप्शन में से एक चुनना है। बिल्कुल भाई, हर हर महादेव, एकदम जबरदस्त एनर्जी के साथ पढ़िएगा। पूछा है, आप जानते हैं मैक्स प्लैंक ने बताया था, प्लांक सिद्धांत दिया था, क्वांटम सिद्धांत दिया था, ई बराबर एच न्यू का सिद्धांत दिया था। और आपको पता है 80 के ऊपर के जो परमाणु क्रमांक वाले तत्व हैं वो रेडियो सक्रिय होते हैं। और यहाँ पर अल्फा बीटा गामा तीन किरणें उत्सर्जित होती हैं, गामा उदासीन होती है, अल्फा धनात्मक होती है और बीटा जो होती है ऋणात्मक होती है। और कौन से ऐसे तत्व होते हैं, पूछा है कि खोज किसने की थी, तो हेनरी बेकुरेल ने की थी। खोज किसने की थी भाई, तो हेनरी बेकुरेल ने की थी। चलिएगा, हाँ इस सवाल का जवाब दीजिएगा, क्या होने वाला है इसका सवाल। चलिए जवाब दीजिएगा। पूछा है हेनरी बेकुरेल इसमें से किसकी खोज की थी, तो जाहिर सी बात है अगर आपसे ऐसा सवाल पूछा है, वही सवाल उल्टा घुमा के पूछ दिया तो आप तो जानते हैं कि रेडियो धर्मिता की खोज की थी। लेकिन अगर हम आपसे पूछ ले आखिरकार क्या होगा, अनुवांशिकी का खोज किसने किया था, अनुवांशिकी का खोज किसने किया था, बताइए क्या होगा। पूछा है हेनरी बेकुरेल। अब यहां पर जवाब दीजिएगा, अनुवांशिकी के खोजकर्ता कौन है, तो मेंडल है। हाँ, ग्रेगर जॉन मेंडल जो थे, इन्होंने अनुवांशिकी का खोज किया था। ठीक है, आज प्रेरकत्व के बारे में हेनरी ने बात की है। किसने बात की? हेनरी ने। क्वेश्चन नंबर तीन, जवाब आपका होगा। क्या जवाब देते हैं भाई इस सवाल का? पूछा हुआ है सूर्य के ऊर्जा का स्रोत क्या है, सूर्य के ऊर्जा का स्रोत क्या है भाई? हाँ, तीन ऑप्शन में से एक आंसर होने वाला है भाई। एकदम पूरी एनर्जी के साथ एकदम अभी बाबूलाल भी आ चुके हैं, वंदना भी है, जयंता भी है, अभी है, अशोक है, सुगंधा है, ट्रकर है, एकदम जबरदस्त पूरी टीम, कोमल भी पहुंच चुकी है। तो पूरा इसका जवाब क्या, सूर्य के ऊर्जा में विखंडन हो ही नहीं सकता, होगा क्या तो संलयन होगा। और आप जानते हैं हाइड्रोजन के जो परमाणु होते हैं वो आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं, तो हीलियम बनाते हैं। आपस में जुड़ के हाइड्रोजन के परमाणु हीलियम का निर्माण करते हैं, साथ में न्यूट्रॉन निकलता है, बहुत ज्यादा मात्रा में ऊर्जा निकलता है, नियंत्रित अभिक्रिया होती है। कैसी अभिक्रिया होती है? नियंत्रित। भारत ने अपने पहलू, पहले परमाणु उपकरण का परीक्षण कहाँ किया था?
अच्छा, इस समय तो आप जानते हैं कि श्रीहरिकोटा से आप जानते हैं जो सतीश धवन रिसर्च सेंटर था, सतीश धवन, अगर आपसे सवाल पूछा जाए सतीश धवन जो स्पेस सेंटर था, यहीं से आपके क्या लॉन्च होते हैं, जो भी चंद्रयान हो गया, आपके जो भी लॉन्च व्हीकल मशीन से जो भी लॉन्च किए जाते हैं सैटेलाइट, वो इसी से लॉन्च किए जाते हैं। लेकिन परमाणु उपकरण का पहला परीक्षण जो होता पोखरण में, पहला भी पोखरण में, दूसरा भी पोखरण में। पहले का नाम स्माइलिंग बुद्धा था उन्नीस सौ चौहत्तर, दूसरा उन्नीस सौ अंठानवे, अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी उस समय, याद रखना है भाई। अब यहाँ पर पूछा है एक हाइड्रोजन परमाणु में कितने न्यूट्रॉन होते हैं, कौन जवाब देगा? दहाड़ के जवाब दीजिएगा, एनर्जी के साथ जवाब दीजिएगा, क्या होने वाला है। थोड़ी एनर्जी आज आपकी कम लग रही है, मेरे तुलना में तो आप लोगों की एनर्जी आज कम ही लग रही है, सबके बराबर तो आज मैं ही नजर आ रहा हूं। थोड़ा एनर्जी के साथ आइए भाई। पूछा है हाइड्रोजन परमाणु में कितने, कितने न्यूट्रॉन, ये हाइड्रोजन परमाणु है और हाइड्रोजन परमाणु में न्यूट्रॉन निकालना हो तो द्रव्यमान संख्या में से परमाणु क्रमांक को घटा लोगे तो न्यूट्रॉन निकल जाएगा, यानी ऊपर में से नीचे, एक में से एक घटा लोगे जी आएगा। ट्रकर ने सबसे पहले जवाब दिया, हाँ भावना का भी जवाब बहुत सही है, बहुत सारे लोग सबसे पहले, यानी यहाँ पर सही जवाब डी आंसर आने वाला है, यानी सही जवाब क्या बनेगा, कुछ नहीं। लेकिन अगर यही हाइड्रोजन के दूसरी हाइड्रोजन के बारे में अगर दूसरे समस्थानिक की बात करें तो वन एच टू, ये है वन एच टू, यहाँ पर न्यूट्रॉन की संख्या अगर हम पूछे तो दो में से एक गया एक, दो में से एक गया एक, क्लियर याद रखिएगा। तो यहाँ पर भारी हाइड्रोजन ड्यूटेरियम जो है उसके लिए आपके पास एक न्यूट्रॉन आपको देखने को मिलने वाला है। चलिए इस सवाल का जवाब पूछेगा, बताइएगा क्या है। आप जानते हैं रेडियोधर्मिता में परमाणु रिएक्टर भी आता है, परमाणु रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया होती है भाई, कौन सी होती है, नाभिकीय विखंडन की। और नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया तो होती है, लेकिन कैसी होती है तो नियंत्रित होती है। अगर रिएक्टर में बात करें तो कैसी होती है, रिएक्टर में नियंत्रित होती है, कंट्रोल्ड होती है। और कंट्रोल्ड होती है तो कंट्रोलर का काम कौन करता है, कैडमियम या ग्रेफाइट की छड़ करती है। कौन करता है, कैडमियम या ग्रेफाइट की छड़ करती है। अच्छा, शीतलक के तौर पे आप जानते हैं, कूलेंट के तौर पर हम किसका इस्तेमाल करते हैं, भारी जल का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर पूछा हुआ है कि विखंडन के बिना न्यूट्रॉन को अवशोषित सबसे ज्यादा मात्रा में कैडमियम करता है, और जो वहाँ पर जो हीट जनरेट होती है उस हीट को एब्जॉर्ब करने का काम किसका है, उस हीट को एब्जॉर्ब करने का काम भारी जल का है। तो शीतलक के तौर पे काम कौन करता है, तो भारी जल करता है। ठीक है कोमल, क्लियर। चलिए जयंता आगे चलते हैं। पूछा है किसने एटम बम का आविष्कार किया था, किसने परमाणु बम का आविष्कार किया था, जवाब दीजिएगा। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? हाँ, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार ओपेनहाइमर ने किया था। किसने किया था? ओपेनहाइमर ने। और मैं थोड़ा सा हाँ क्वेश्चन को थोड़ा स्विच कर रहा हूं और यहाँ से लेकर चलता हूं।
अल्फा बीटा गामा, यहां से थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा मिक्स करता हूं। पूछा है अल्फा बीटा गामा किरणों की भेदन क्षमता का अवरोही क्रम क्या है। अगर अल्फा बीटा गामा आप जानते हैं यहां पर तीनों किरणें हैं और इन तीनों की भेदन क्षमता का क्रम क्या है, तो भेदन क्षमता का क्रम आप जानते हैं सबसे ज्यादा किसका होगा, गामा का होगा सबसे ज्यादा। पूछा है अवरोही क्रम, डिक्रीजिंग ऑर्डर बताइए। डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो सबसे ज्यादा होगा उसको पहले लिखेंगे, तो अल्फा लिखा है गलत हो जाएगा, अल्फा नहीं हो सकता। बीटा लिखा है गलत होगा, गामा लिखा है सही है, दोनों सही है। लेकिन अगर हम बात करें गामा से बी तो यहां पर ए ऑप्शन होगा। लेकिन अगर आपसे कह दे आयनीकरण किसका होगा तो ठीक उल्टा कर दीजिएगा, आयनीकरण आ जाएगा। एक बार ठोको लाइक और उसके साथ आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे चलते हैं। पूछा निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन में समभारिक उत्पन्न होते हैं। दो समभारिक किसे कहते हैं, जिसकी द्रव्यमान संख्या समान होती है। आइसोबार कौन है, समभारिक कौन है, तो आप जानते हैं समभारिक में द्रव्यमान संख्या समान होती है। द्रव्यमान संख्या क्या होती है दोस्त, समान होती है। तो अगर द्रव्यमान संख्या समान होती है तो आप बताएं, जैसे मान लीजिए कि कोई एलिमेंट ले लिए, हाँ उस एलिमेंट का नीचे एटॉमिक नंबर जेड है, जैसे यूरेनियम ही ले लिए और 238 है, तो यहां से अगर बीटा कण निकलेगा तो द्रव्यमान संख्या में कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन परमाणु क्रमांक की बात कर रहा हूं तो परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि हो जाएगी, बानवे के जगह पे तिरानवे हो जाएगा। तो परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि, लेकिन यहां पर कोई बदलाव नहीं, तो यह दोनों समभारी होंगे। क्या होंगे, समभारी। तो पूछा है क्या पैदा होते हैं, बीटा कण के निकलने से समभारी पैदा होते हैं। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए समस्थानिक कैसे बनते हैं, समस्थानिक यानी आइसोटोप बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, तो आइसोटोप बनाने के लिए आपके पास मैं ऑप्शन देता हूं, क्या निकालेंगे आप लोग। पहला ऑप्शन है दो अल्फा दो बीटा, दूसरा ऑप्शन है एक अल्फा एक बीटा, तीसरा ऑप्शन है तीन बीटा और चौथा ऑप्शन है दो अल्फा वन बीटा या वन अल्फा दो बीटा कर देते। बताइए क्या होगा, क्या करेंगे आप, समस्थानिक कैसे बनाएंगे, समस्थानिक बनाने का तरीका क्या है। बढ़िया सवाल है, जबरदस्त सवाल है। जैसे देखिए बानवे यूरेनियम 238 ले लिया और इसमें से एक अल्फा कण निकाल दिया, परमाणु क्रमांक में दो की कमी, ये नब्बे हो गया, ये दो सौ अड़तीस, ये दो सौ चौंतीस हो गया, क्योंकि द्रव्यमान संख्या में चार की कमी। एक्स के बाद वाई बना तो बीटा कण निकला तो एक की वृद्धि हो गई, ये इक्यानवे हो गया और ये दो सौ चौंतीस ही रहा। फिर एक और बीटा कण निकला तो एक और की वृद्धि हो गई, तो यहाँ पर देखिएगा जेड बन गया और यहाँ पर भी इसका भी परमाणु क्रमांक बानवे और यह दो सौ चौंतीस। तो दोनों को देखो ध्यान से, यहाँ पर जो परमाणु क्रमांक दिखाई दिया वही परमाणु क्रमांक यहाँ दिखाई दिया, तो जहाँ पर परमाणु क्रमांक समान हो वही समस्थानिक होता है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? जिसका परमाणु क्रमांक समान वो क्या है? समस्थानिक। और एक परमाणु आ, एक समस्थानिक अगर कहीं पर बनाना हो तो हमको क्या करना पड़ेगा? एक अल्फा दो बीटा लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा? एक अल्फा और दो बीटा निकालते हैं तो किसी तत्व के परमाणु का समस्थानिक जनरेट होता है। क्या जनरेट होता है? समस्थानिक। तो यहाँ पर सही जवाब ये होगा। और यहाँ से एक ट्रिक याद रखिएगा कि एक अल्फा दो बीटा से क्या बनते हैं? समस्थानिक बनते हैं। क्या बनते हैं भाई? समस्थानिक, यानी आइसोटोप डेवलप होते हैं। नोट कर लीजिएगा कॉपी में, एक बीटा कण निकलता है तो क्या बनते हैं? समभारी बनते हैं। एंटी बीटा कण निकलता है तो क्या बनते हैं? तो भी समभारी बनते हैं। दोनों पे निकलने पर समभारी। तो बीटा या एंटी बीटा निकलेगा तो समभारी, एक अल्फा दो बीटा निकलेगा तो समभारी। Govind Prajapati very very good morning. Carbon dating निम्न में से किसका आयु निर्धारण करता है? ठीक है, तो यहाँ पर एक जवाब आपसे पूछा है, जवाब दीजिए, क्या चुनेंगे आप? कार्बन डेटिंग प्रणाली, प्रणाली जो है इसमें आप क्या करते हैं ना, रेडियोधर्मी कार्बन का इस्तेमाल करते हैं। और जो रेडियोधर्मी कार्बन है उसका नाम है कार्बन 14, और यही कार्बन 14 क्या करता है? आयु का निर्धारण करता है और जीवाश्म के आयु का निर्धारण करता है। जीवाश्म की आयु का निर्धारण। जबकि हम पौधे की आयु के निर्धारण की बात करें तो पौधे में हम किसके द्वारा निर्धारण करते हैं? तो पौधे में हम छल्ले के द्वारा, कैम्बियम के छल्ले के द्वारा निर्धारित करते हैं। कैम्बियम का छल्ला गिनते हैं, रिंग गिनते हैं, तो हम आयु का निर्धारण करते हैं। चलो एक सवाल और दिखाता हूं, इस सवाल का जवाब दीजिएगा। यहां पूछा है किसकी खोज बाद में हुई और इसे एका सिलिकॉन से बदल दिया गया? ये जवाब आपको देना। एक बार सेशन को सभी लोग एकदम शेयर करो यार, आज एनर्जी कम लग रही है। अगर शेयर कहीं और नहीं कर पाते तो मेरे ही टेलीग्राम पे कर दो। हम्म, वहां तो करने के छूट मैंने दिया है अपना ही। हाँ, यहां पर पूछ रहा है बैल सी जिंदगी, अपनी वाली क्लास को कह रही नहीं कि पता चले, बैल सी जिंदगी सच गाना गाए, बैल सी जिंदगी सच गाना गाए। तो इसको हम क्या बोलेंगे? एका बोरान, एका बोरान। इसको क्या बोलेंगे? एका एल्यूमिनियम। और इसको बोलते हैं एका सिलिकॉन। तो एका सिलिकॉन जर्मेनियम है। एका सिलिकॉन हम किसको लेते हैं? जर्मेनियम को। गैलियम क्या है? तो गैलियम एका एल्यूमिनियम है। एका एल्यूमिनियम हम किसको कहते हैं? गैलियम को। और स्कैंडियम क्या है? स्कैंडियम एका बोरान स्कैंडियम को कहते हैं, बोरान, ठीक है। तो यहां पर सही जवाब सी ऑप्शन था आपका। हाँ बहुत बढ़िया। थोड़ी हाँ यहां पर पूछा हुआ है कि टेफ्लॉन क्या है? कीटनाशक है, फ्लोरोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन है, टेफ्लॉन क्या है? POLYMER का ये सवाल है, जवाब देना है। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन क्या है? आप जानते हैं कि टेफ्लॉन का इस्तेमाल हम लोग नॉन स्टिकी बर्तन में करते हैं। जो नॉन स्टिकी बर्तन है वहां पर हम किसका इस्तेमाल करते हैं? टेफ्लॉन का। तो नॉन स्टिकी बर्तन में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो अगर हम आपसे पूछे टेफ्लॉन कैसे बनेगा, जैसे देख लीजिए, ये देखिए, इसको कहते हैं टेट्राफ्लोरोइथाइलिन। और टेट्राफ्लोरोइथाइलिन को जब ओपन करेंगे तो ये बनेगा, इसको हम कहते हैं पॉलीटेट्राफ्लोरोइथाइलिन और यही टेफ्लॉन है। तो जितने लोग हाइड्रोकार्बन जवाब दिए हम सुने, हाइड्रोकार्बन कैसे हो सकता था? नहीं हो सकता था ना। ये क्या बनेगा? फ्लोरोकार्बन बनेगा, क्योंकि इसमें फ्लोरीन और कार्बन है, फ्लोरोकार्बन बनेगा, ठीक ना। टेट्राफ्लोरोइथाइलिन है तो फ्लोरोकार्बन बनेगा। चलिए एक सवाल यहां देखिएगा, पूछा है रेडियो सक्रियता का मात्रक क्या है? What is the unit of the radioactivity? बताइए क्या होगा करेक्ट। हाँ सवाल ए बी सी डी चारों में से एक आंसर चुनना है, समय है तीन चार पांच सेकंड का। क्या बनेगा भाई? बेकुरेल है, क्यूरी है, ए है, क्या चुनेंगे? दोनों है कि एक है? तो यह दोनों मात्रक होगा भाई। क्या क्यों पड़े हो चक्कर में, कहां खोए हुए हो? डी ऑप्शन होगा एकदम सुगंधा, जबरदस्त। चलिए आगे चलते हैं, एक सवाल और पूछते हैं।
पूछा है किसका प्रयोग न चिपकने वाली कड़ाही के निर्माण में करते हैं? न चिपकने वाली कड़ाही का मतलब क्या हुआ, भावना बताओ। नॉन स्टिकी बर्तन हुआ, न चिपकने वाली कढ़ाई है कि नहीं? तो इसमें बताओ, जैसे ये पीवीसी पाइप है तो पीवीसी पाइप का हमने बताया था विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड से क्या बनाओगे आप? पॉलीविनाइल क्लोराइड बनाओगे, पीवीसी। लेकिन यहां पर जो सही जवाब आपका बनेगा वो टेफ्लॉन बनेगा। क्या बनेगा? टेफ्लॉन। कोई डाउट तो नहीं है? पॉली, हाँ। तो नॉन स्टिकी बर्तन जो है, ना चिपकने वाली जो कढ़ाई है वो यही है, ठीक ना। नॉन चिपकने वाली कढ़ाई तो टेफ्लॉन है, पीछे बताया था, हाँ बिल्कुल। चलिए, रबर को वल्लीकृत करने के लिए कौन सा तत्व प्रयुक्त करते हैं? आप जानते हैं रबर है और रबर को वल्लीकृत करना है तो कैसे करेंगे? हाँ, रबर का मोनोमर क्या होता है ये भी बता सकते हैं आप। तो रबर का जो मोनोमर यूनिट होता है उसको हम आइसोप्रीन के नाम से जानते हैं। आइसोप्रीन क्या है? तो रबर का मोनोमर है, एकलक है। तो रबर का मोनोमर क्या है? आइसोप्रीन है, एकलक है। आइसोप्रीन से हम रबर बनाते हैं। और इसको अगर वल्केनाइजेशन करना है, इसका इसका क्या करना है? वल्केनाइजेशन करना है। तो इसका वल्केनाइजेशन किसके द्वारा आप करते हो? वल्नीकृत किसके द्वारा करते हैं? तो इसको वल्नीकृत कौन करता है? सल्फर करता है। तो सल्फर के द्वारा ये और मजबूत हो जाता है, सल्फर के द्वारा ये और मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब सल्फर होगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए ये सवाल का जवाब दीजिएगा, पूछा हुआ है आपसे, क्या पूछा है? कौन से बहुलक प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं? इसमें से कौन से ऐसे बहुलक हैं जो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं? ये जवाब तो आप दे सकते हैं ना। हाँ जवाब दीजिए। प्रोटीन, अब जैसे मान लीजिए प्रोटीन की बात करता है तो प्रोटीन किसका बहुलक है? तो प्रोटीन जो है अमीनो अम्ल का बहुलक है। किसका बहुलक है भाई? प्रोटीन। दूसरा, अगर आपसे कह रहा है स्टार्च किसका है तो ग्लूकोज का है। स्टार्च किसका बहुलक है? ग्लूकोज का। सेलुलोज किसका बहुलक है? ग्लूकोज का।
इसको काटते हैं, नायलॉन नहीं होगा, पीवीसी नहीं होगा, नायलॉन नहीं होगा, तो आंसर डी बचा। अमन से लेकर नवीन तक सबने डी जवाब दिया है, जायसवाल जी से लेकर भावना ने भी, रजनी आशीष ने भी, एकदम जबरदस्त आज तो एकदम तूफानी अंदाज में आप लोग। अच्छा, ये बहुत सवाल पूछता है टेफलान का, फिर एक बार आगे है तो टेफलान तो आप जान ही रहे, चलो आगे चलते, ये पूछते, पूछा है किसी भी प्राकृतिक कच्चे माल, पौधे या जानवर के बिना बनाए जाने वाला एक मानव निर्मित फाइबर है। यह कोयले, पानी और हवा में तैयार किया गया था। यह पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर था। पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर किसको, किसको बोलेंगे? पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर, पहला जो है पूर्ण सिंथेटिक फाइबर किसको बोलेंगे बताइए? पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर सी रेयान को बोलेंगे। लिखा है कोयले, पानी और हवा से तैयार किया गया था, रेयान पूरा। सारे लोग रेयान के तरफ हैं, चलिए रेयान के तरफ हैं तो बहुत बढ़िया। नायलॉन से दो आते हैं, नायलॉन, नायलॉन सिक्स सिक्स आता है, ठीक है, और नायलॉन में एक आता है आपका नायलॉन सिक्स और एक आता है नायलॉन सिक्स सिक्स। इसके बारे में भी चर्चा होगी, लेकिन यहां पर मैं दो और है उनके बारे में बता देता हूं। पॉलीथीन के बारे में बताता हूं, प्लास्टिक से पहले पॉलीथीन बताता हूं। पॉलीथीन किसका बहुलक है? एथीन का, एथीन का बहुलक है। C H two double bond C H two, ये एथीन है, और इसी से क्या बन जाता है? पॉलीथीन बन जाता है। इसी से आपके पास पॉलीथीन बन जाता है। क्लियर है? और आप जानते हैं पॉलीस्टाइरीन किसका बहुलक है? तो C H two double bond C H, और यहां पर, ठीक है, हाँ यहां पर एन है, तो यहां पर आपका बन जाएगा, ये पॉलीस्टाइरीन है, ये पॉलीस्टाइरीन है, याद रहेगा, पॉलीस्टाइरीन है। चलिए, तो यहां पर आपने जवाब दे दिया। अब चलिए एक और सवाल के तरफ। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक पूछा हुआ है। थर्मोसेटिंग वे प्लास्टिक होते हैं जिनको गरमाने पर भी, गर्म करने पर भी पिघलते नहीं है, एकदम थेथर होते हैं, बेहया समझ लो। कहोगे सर जी बेहया क्या होता है? अच्छा आप लोग बेहया नहीं देखे होंगे ना, एक ऐसा प्लांट होता है, आप लोगों के इलाके में कुछ और कहा जाता होगा, थर्मोसेटिंग POLYMER. थर्मोसेटिंग POLYMER को गर्म करने पर, कहता है कि हीट करने पर सॉफ्ट नहीं होते, मुलायम नहीं होते, जबकि पॉली, हाँ, पॉलीथीन को, प्लास्टिक को गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं। तो ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होते हैं गर्म करने पर मुलायम नहीं होते। और इसका एक उदाहरण आपने यहां पर देखा है, क्या होगा पॉलीथीन, तो ये थर्मोप्लास्टिक है, नियोप्रीन पीवीसी, सही जवाब बैकेलाइट है। और बैकेलाइट को स्विच बोर्ड बनाने में किसका इस्तेमाल, बैकेलाइट का प्रयोग कहां करते हैं? स्विच बोर्ड बनाने में।
बैकेलाइट का उपयोग स्विच बोर्ड बनाने में करते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। और बैकेलाइट किसका बहुलक है? तो ये बहुलक है फार्मेल्डिहाइड का। फार्मेल्डिहाइड और फिनाल का बहुलक है। फार्मेल्डिहाइड और फिनाल का बहुलक है कौन? तो ये बहुलक है बैकेलाइट। पॉलीएमाइड पूछा है निम्नलिखित में से कौन पॉलीएमाइड बहुलक है? निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक पॉलीएमाइड है? पॉलीएमाइड बहुलक कौन सा है? तो देखो, हाँ, पॉलीएमाइड का फॉर्मूला कहां बनता है? तो यहां पर अगर हम नायलॉन सिक्स सिक्स की बात करें तो नायलॉन सिक्स सिक्स में ऐसे कंपाउंड होते हैं। एक देखो ऐसे, यहां पर जगह है ऐसा, यहां पर सी एच टू चार बार होता है, इसको कहते हैं एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड कहते हैं। और साथ में हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन होता है। क्या होता है? हेक्सामिथाइलिन, यानी सी एच टू कितनी बार होता है? छह बार। और यहां पर एन एच टू होता है। तो एक जो मैं बता रहा हूं यहीं पर आपको आंसर मिल जाएगा। यहां पर एन है और यहां पर एच है। तो पॉलीएमाइड बहुलक की बात की, यहां से जल निकाल सकते हैं, और जब जल निकालेंगे तो आपके पास कौन सा बॉन्ड बचेगा? यहां पर देखिएगा, यहां पर आपके पास बॉन्ड बचेगा सी ओ एन एच, और इसी को हम पॉलीएमाइड बॉन्ड कहते हैं। यही एमाइड बॉन्ड है, या इसी को हम पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। यही कौन सा पेप्टाइड बॉन्ड है? ठीक है, तो इसमें सही जवाब आपका जो बनेगा वो कौन सा बनेगा? नायलॉन सिक्स सिक्स। और पूछेगा नायलॉन सिक्स किस, किसका बहुलक है? तो ये एडीपिक अम्ल का बहुलक है, एडिपिक एसिड, और साथ में हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन। किसका बहुलक है? हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन का बहुलक है। तो पूरी तरह से टॉपिक को कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है। हाँ, यही पूछा है इस क्वेश्चन में, देखो और जवाब दे लो, ढूंढ के जवाब दे लो, जो मैंने बोला वही आपको यहां मिलने वाला है। जवाब दो क्या होगा, तब पढ़ो हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन और एडिपिक एसिड। किसी ऐसे ऑप्शन में है क्या जहां पे दोनों आपको नजर आया हो? हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन क्लियर हो गया, कोई डाउट तो नहीं है? इसका सही जवाब ये होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। एक सवाल आपसे पूछा हुआ है, अलग अलग चीजें दिया हुआ है और कह रहा है मिला के बताओ क्या सही होगा।
ये मिला लेंगे पीवीसी, बैकेलाइट। अच्छा बैकेलाइट तो अभी हम लोगों ने कहा कि थर्मोसेट, थर्मोसेटिंग पॉलीमर है, तो इसके साथ जवाब जो आया वो ये आया कि ये वाला भाई वन को है, यानी जो दूसरा है ए के बाद जो बी है ना, बी का सही जवाब वन है, और बी का सही जवाब वन यहां पर दो में है बस। फिर कह रहा है पीवीसी कैसा है, तो पीवीसी एक जगह दो दिखा है, एक जगह एक। दो जहां लिखा है वो ताप सुघट्य दे रहा है, और जहां एक दिखा रहा है नहीं, हाँ अच्छा यहाँ पे दोनों का जवाब एक दे दिया तो गलत हो जाएगा। पीवीसी आपका हाँ ये वाला हो जाएगा। और वल्लीकृत रबर की बात किया, वल्केनाइज्ड जो रबर होते हैं वो कैसे बनाते हैं, ये इलास्टिक पॉलीमर होते हैं, सही जवाब है, ये इलास्टिक होते हैं। और नायलॉन सिक्स जो होता है वो फाइबर है। तो दो एक चार तीन यानी ऑप्शन नंबर आपके पास B is the right answer होगा, ठीक है, राइट आंसर होगा। यहां पर पूछा है ताप दृढ़ यानी थर्मोसेटिंग पॉलीमर कैसे होते हैं, गर्म करने पर न पिघलते हैं न ही नरम होते हैं, तिर्यक बंध के बहुलक होते हैं, गर्म करने पर तिर्यक बंधों का जाल का निर्माण होता है, जब इसे ठंडा करते हैं तो अनु, अनुत्क्रमणीय रूप से कठोर हो जाते हैं। तो मैंने आपसे यही तो कहा कि भैया जो थर्मोसेटिंग पॉलीमर है उनकी खासियत है गर्म करने पर कठोर हो जाएंगे, मुलायम नहीं होंगे। यहां पर सही जवाब प्रतिभा क्या बनेगा, आल होगा, सारा होगा, क्योंकि ये जो पॉलीमर है वो पूरी तरह से हार्ड हो जाएंगे, है ना। चलिए आगे चलते हैं भाई। पूछा है कपास निम्नलिखित में से किस हाँ किस बहुलक से बना हुआ है, कपास जो है किस बहुलक से बना हुआ है, एक जवाब आपको देना है। कपास, कपास के बारे में किसको चुनेंगे, सेलुलोज। अच्छा स्टार्च जो है, ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हुआ है, स्टार्च में, ये प्लांट का फूड में है। ग्लाइकोजन भी जो है ग्लूकोज का बहुलक है, ये कहां स्टोर होता है बता दो, ग्लाइकोजन मानव शरीर में कहां स्टोर होता है। यहां सही जवाब आपने सही चुना है, cellulose is the right answer. तो यहां पर राइट आंसर क्या है, सेलुलोज है। आपसे पूछा है ग्लाइकोजन कहां स्टोर होता है, तो लीवर में स्टोर होता है। कहां स्टोर होता है, लीवर में स्टोर होता है, पक्का। चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा सा फिर से रेडियो धर्मिता के कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। एक क्वेश्चन और पूछा है, एका सिलिकॉन, यहां पर पूछा हुआ है एका सिलिकॉन किसका नाम है, तो आपने जर्मेनियम बताया था, रिपीट कैसे हो गया ये, हाँ पूछा है कि निम्नलिखित में से नाभिकीय विखंडन में कौन ऐसा है जो मंदक का कार्य करता है? मंदक जो स्लो कर देता है चीजों को, मंदन का कार्य करता है। तो यहां पर कठोर जल अलग होते हैं, कठोर जल साबुन के साथ झाग नहीं देते, तो ये नहीं होता है। साबुन और वाटर जब झाग नहीं देंगे, नो फोम, किसी भी प्रकार का फोम प्रोड्यूस ना करे ना, तो इसको कठोर जल कहते हैं। और इसमें मै-, इसमें magnesium chloride, calcium chloride, magnesium sulphate, calcium sulphate मौजूद होते हैं, ठीक ना। लेकिन अगर भारी जल कहता है तो ये भारी जल आपके पास डी टू ओ है, ठीक ना, ये ड्यूटीरियम ऑक्साइड का बना होता है, ड्यूटीरियम ऑक्साइड। चलिए आगे चलते हैं अगले जवाब के तरफ। हम्म। पूछ रहे कैप्रोलेक्टम से, देखिए ये जवाब तो लोग नहीं रटे होंगे, जैसे आपने यहां पे सारे का जवाब देखिएगा थोड़ा। टेफ्लॉन किसका बहुलक है, तो आपने पढ़ लिया कि सर जी टेट्राफ्लोरोइथाइलिन का बहुलक है। टेफ्लॉन किसका है, टेट्राफ्लोरोइथाइलिन का। लेकिन अगर आपसे पूछा है कैप्रोलेक्टम से हम किसका निर्माण करते हैं, तो कैप्रोलेक्टम 6 कार्बन का अणु होता है और इससे हम नायलॉन बनाते हैं। कैप्रोलेक्टम से हम क्या बनाते हैं, नायलॉन 6 बनाते हैं। याद रहेगा, कैप्रोलेक्टम से हम क्या बनाते हैं, नायलॉन 6। कभी-कभी ऐसे सवाल आते हैं और आप जवाब नहीं दे पाते। यहां पर सब कुछ आपसे कहा गया था, वादा किया गया था, हर एक टॉपिक कवर करेंगे। तो थर्मोसेटिंग POLYMER है बैकेलाइट, जहां पे फिनाल और फॉर्मेल्डिहाइड का मिक्सचर है। कोई डाउट तो नहीं है? कल चलेगा। चलिए आगे चलते हैं भाई। पूछा हुआ है प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक होता है? प्राकृतिक रबड़, ये जवाब सभी को देना है, कोई हाथ खाली ना रहे। हाँ, कोई हाथ खाली। प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? 1,3 ब्यूटाडाइन। यहां पर पूछा है नियोप्रीन, यहां पूछा है आइसोप्रीन, यहां पूछा है क्लोरोप्रीन। सही जवाब जवाब देने वाले कौन से हैं? ट्रकर से लेकर नवीन, निखिल, वंदना, मूलचंद, बड़ी दिन बाद नजर आए, सुषमा, ये सारे लोग। इसका सही जवाब होगा isoprene. Isoprene is the right answer. यहां पर पूछा है कृत्रिम रबर बुना यस के निर्माण में कौन सा बहुलक, हाँ कौन से मिश्रण का बहुलक बनाया जाएगा? तो बूना, अगर आप ध्यान से देखें नाम में ही कुछ छिपा होगा, बूना एस। बूना से क्या होता है?
ब्यूटाडाइन। बूना से क्या हो जाएगा? ब्यूटाडाइन। और एस से क्या बनेगा? स्टाइरीन। ऐसे बूना एन है, बूना से बनेगा आपके पास ब्यूटाडाइन और एन से बनेगा एक्राइलोनाइट्राइल। तो इसका सही जवाब जो है ऊपर वाला है, ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन के मदद से हम बूना एस बनाएंगे। आपको लग रहा होगा कि कठिन था, लेकिन देखो कितना आसानी से आपने कर लिया, ठीक है, कर लिया। अब देखिएगा एक सवाल और पूछा है, रबड़ को वलनीकृत करने के लिए प्रयुक्त तत्व क्या है? तो सल्फर, आप जानते हैं। लेकिन अगर रबड़ के वलनीकरण से क्या होता है, अगर मैं पूछूं आपका, रबड़ का वलनीकरण, रबड़ का जो वलनीकरण है ये करता क्या है? रबड़ को कमजोर बनाता है या मजबूत बनाता है? पहला ऑप्शन हमने मजबूत रखा, स्ट्रांग बना देगा, और दूसरा हमने कहा कि वीक बना देगा, कमजोर बना देगा। तो यहां पर किसको चुनेंगे? रबड़ का वलनीकरण कैसा होगा? तो स्ट्रांग बनाता है, फ्लेक्सिबिलिटी तो बढ़ाता ही, लचीला तो बढ़ाता ही, लेकिन ये मजबूत होते हैं। ये कैसे होते हैं? मजबूत होते हैं। चलिए कुछ और सवाल देते हैं, एक सवाल देते हैं, उस सवाल को करिएगा। कहा गया है कि मान लीजिए हमने कोई तत्व ले लिया, हमने कोई तत्व ले लिया एक्स ऐसे अस्सी एक सौ साठ है। हमने कहा एक अल्फा कण के निकलने से, एक अल्फा कण के उत्सर्जन से कौन सा तत्व बनेगा? अल्फा कण के उत्सर्जन से कौन सा तत्व बना? ऑप्शन दे दूं ए बी। एक ऑप्शन है आपके पास यहां पर इक्यासी एक सौ साठ, दूसरा है जेड ऑप्शन है आपके पास वाई के साथ ही दे रहे, यहां पर अट्ठासी अठहत्तर दे दे रहे, अठहत्तर एक सौ छप्पन। अल्फा कण के उत्सर्जन के दौरान क्या होगा, क्या बनेगा? अल्फा कण अगर किसी तत्व से निकल जाए तो परमाणु क्रमांक में कितने की कमी और द्रव्यमान संख्या में कितने की कमी। कल से बायोलॉजी का रिवीजन शुरू होगा, ठीक है। तो आपको पता है क्या कि अगर हम x ले ले, नीचे 80 है ऊपर 160 है, अल्फा कण निकला है, अल्फा कण, तो परमाणु क्रमांक में दो की कमी होगी और द्रव्यमान संख्या में चार की कमी होगी। तो यहां पर एक सौ छप्पन बन जाएगा और नीचे अठहत्तर बन जाएगा, नीचे अठहत्तर और ऊपर आपका एक सौ छप्पन। तो सही जवाब बी होगा। एक और देता हूं, करके दिखाओ। अगर हम आपको दें यहां पर कुछ अगर हम कहें कि दो अल्फा कण और एक बीटा कण, ध्यान दीजिएगा, हम कहें कि दो अल्फा कण निकला है और एक बीटा कण निकला है, तो बताइए जो तत्व बनेगा वो कौन सा होगा। दो अल्फा कण और एक बीटा तत्व कण बना है, तो जो भी आपका यहाँ पर तत्व बनेगा उसका परमाणु क्रमांक और द्रव्यमान संख्या क्या होगा आपको बताना है। दोनों का मैं ऑप्शन दे दे रहा हूं, बताइए। दोनों में से एक को चुनना है, कौन सा सही चुना होगा, सतासी एक्स एक सौ बहत्तर या पचासी एक्स एक सौ बहत्तर, कैसे चुनेंगे? आपको चौरासी होगा। अल्फा कण के निकलने से दो की कमी होती है, लेकिन दो अल्फा कण निकला है तो हाँ दो की कमी होती है और दो अल्फा कण निकला है मतलब चार की कमी हो गई। तो अट्ठासी में से चार गया, अट्ठासी में से चार गया चौरासी, और यहां पर कितने की कमी होगी, यहां पर चार दूना आठ की कमी होगी यानी माइनस आठ, तो यहां पर आ जाएगा एक सौ बहत्तर, राइट। लेकिन जब बीटा कण निकलता है ना, तो बीटा कण के निकलने से एक की वृद्धि होती है, तो चौरासी के बाद यहां पहुंच गया पचासी और यहां पर एक सौ बहत्तर ही रह गया। यहां पर क्या रह गया, एक सौ बहत्तर ही रह गया। कोई डाउट किसी को, कोई दिक्कत किसी को तो नहीं है, देख लीजिए। हाँ चलिए एक और बात आपको बताना है। जैसे अगर हम कहें आपसे कि रेडियो, हाँ रेडियो एक्टिव विसर्जन में आप जानते हैं यहां पर एक अल्फा कण निकलता है, यहां पर गामा कण भी निकलता है और यहां पर बीटा कण निकलता है, तीनों कण निकलते हैं। हम पूछे अल्फा कण क्या होता है, हम पूछे अल्फा कण, बताइए, क्वेश्चन पूछा है अल्फा कण क्या होता है, आपको जवाब देना है। अल्फा कण क्या होगा, प्रोटॉन होगा, हीलियम तत्व होगा, हाइड्रोजन का नाभिक होगा, या हीलियम प्लस टू होगा? क्या होगा? अगर आपसे पूछा जाए कि अल्फा कण क्या होता है, अल्फा कण आप जानते हैं, अल्फा कण जो होता है वो धनात्मक होता है। अल्फा कण क्या होता है? धनात्मक कण है, ये धनात्मक होते हैं। तो अल्फा कण क्या होता है? प्रोटॉन होता है। प्रीति गुड मॉर्निंग। जवाब यहाँ पे क्या बनेगा? प्रोटॉन तो ये है, यहाँ पे प्रोटॉन ऊपर वाला दिया, प्रोटॉन को हम H प्लस कहते हैं, ये प्रोटॉन है, बात सही है, लेकिन क्या ये अल्फा कण भी है, ऐसा कह सकते हैं? नो आइडिया सर। यार ये बहुत इजी सवाल है यार। अल्फा कण किसको कहते हैं? अल्फा कण, तो अल्फा कण ये है। हीलियम का नाभिक क्या कहलाता है मेरे भाई? हीलियम का जो नाभिक है ना, यही अल्फा कण कहलाता है, हीलियम का नाभिक। एकदम आसान सवाल था। और हीलियम के नाभिक के पास याद रखिएगा आवेश, इसके पास अल्फा कण के पास आवेश जो होता है वो प्रोटॉन के आवेश का दोगुना होता है। और इसका द्रव्यमान क्या होता है? प्रोटॉन के द्रव्यमान का चार गुना। इसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान का चार गुना और आवेश प्रोटॉन के आवेश का क्या होता है? दो गुना होता है। ये बात ध्यान पे रहेगी। तो एक सवाल और आपको बताना है, इसी से जुड़ा हुआ है, आप बताएं। जैसे अगर हम कहें बानवे एक्स और यहां पर हम दो सौ अड़तीस दे रहे हैं और हम कहें इसमें से बीटा कण निकला है, एक बीटा कण उत्सर्जित हुआ है, तो जो वाई होगा उसके ऊपर क्या आएगा, आवेश क्या होगा? लिखिएगा वाई है, वाई क्या है? एक ऑप्शन दिया हुआ है नब्बे दो सौ चौंतीस, बी ऑप्शन दिया हुआ है बानवे वाई दो सौ चौंतीस, सी ऑप्शन दिया हुआ है बानवे वाई दो सौ चौंतीस और डी ऑप्शन दे रहा है तिरानवे वाई दो सौ चौंतीस। कौन सा चुनोगे? आपसे का बीटा कण निकला है और जब भी बीटा कण निकलता है ना तो परमाणु क्रमांक में एक की कमी आती है, परमाणु क्रमांक में एक की कमी आती है।
परमाणु क्रमांक में एक की कमी आती, एक की। तो परमाणु क्रमांक में एक की कमी आती है कि वृद्धि आती है? कमी नहीं आती है। बीटा कण के निकलने पर वृद्धि आती है, दिमाग से उतर गया था। बीटा कण के निकलने से परमाणु क्रमांक में क्या होता है? तो परमाणु क्रमांक में बीटा कण के निकलने से एक की वृद्धि होती है। तो याद रखिएगा यहाँ पर बात, ठीक है ना। तो एक की वृद्धि बानवे है तो यहाँ पर तिरानवे होगा, यही ऑप्शन हो जाएगा। बानवे है तो यहाँ पर क्या होगा? तिरानवे होगा। बानवे है तो क्या होगा? तिरानवे होगा, तिरानवे होगा एकदम। आप सब समझ चुके हैं, समझ चुके हैं। तो एक आखिरी सवाल मैं दे देता हूं, यहां पर नब्बे दे देता हूं और यहां पर हम नब्बे के साथ साथ दो सौ तीस दे देता हूं और आपसे पूछता हूं, एक बीटा और एक अल्फा निकला है, एक्स के ऊपर क्या होगा बताओ। इसमें ऑप्शन नहीं देंगे, ऑप्शन जो आप सोच सकते हैं वो होगा। बताइए क्या होने वाला है, किसको चुनोगे, क्या होगा इसका राइट आंसर, किसको चुनोगे? तो बीटा निकला है तो एक की वृद्धि हो गई, प्लस वन कर दिए और यहां पर कोई बदलाव नहीं आया, तो 230 का 230 और यहां पर इक्यानवे हो गया, चलेगा काम, ठीक है। अब बताओ, अल्फा कण निकला है तो चार की कम, दो की कमी, परमाणु क्रमांक में दो की कमी होगी तो यहां पर आपके पास उन्यासी हो जाएगा और साथ में ऊपर आपके पास उन्यासी कह रहे नवासी हो जाएगा, 89, और ऊपर आपके पास चार की कमी होगी तो 226। किसी के पास अगर 89, इक्यानवे कहां से, लास्ट वाले में बताओ ना, लास्ट वाले में 89 एक्स और 236, 226 ये होगा ना। अभी सब लोगों ने एक साथ जवाब नहीं दे पाए, ये देखिएगा ऐसे करेंगे। अच्छा यहां पर एक दे दे रहे, ये क्लोरीन है और क्लोरीन का परमाणु क्रमांक 17 है, द्रव्यमान संख्या 37 है। पूछा है क्लोरीन में न्यूट्रॉन, प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या है, बताओ न्यूट्रॉन, प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या है, कौन सा सही जवाब है? इधर न्यूट्रॉन, फिर प्रोटॉन और फिर इलेक्ट्रॉन। ऑप्शन दे रहा हूं, वीर बहादुरों बता देना, एक ऑप्शन है आपके पास सत्रह सत्रह सत्रह, एक ऑप्शन है सत्रह सत्रह अठारह, एक ऑप्शन है आपके पास अठारह सत्रह सत्रह, और एक और ऑप्शन है सत्रह अठारह सत्रह। चुन के बताओ, गलत नहीं होना चाहिए। जितेंद्र, हाँ इनका टाइटल हम पढ़ नहीं पा रहे, धाकड़, अच्छा क्या लिखे हैं, धाकड़ लिखे हैं, धकेड़ लिखे, कुछ नाम इनका उल्टा पुल्टा है। चलिए क्या होगा सही जवाब, सोच के बताइए। बड़ी प्यारा सा सवाल है। पहले पूछा है न्यूट्रॉन, फिर पूछा प्रोटॉन, फिर पूछा इलेक्ट्रॉन, तो इसको इस क्रम में ही सजाना है। और मैंने आपसे कहा था कि न्यूट्रॉन ऊपर वाले को ए कहते हैं, नीचे वाले को जेड कहते हैं। न्यूट्रॉन निकालोगे तो ए माइनस जेड यानी सैंतीस माइनस सत्रह यानी बीस, यानी यहाँ पे कोई ऑप्शन आपको नहीं दिखाई दिया। यार एक ऑप्शन बना लेने दो यार, बीस सत्रह सत्रह, ठीक है। तो इलेक्ट, अच्छा हमने न्यूट्रॉन को ध्यान नहीं दिया, यहाँ पर क्या होने वाला है, बीस होगा, और प्रोटॉन क्या होगा तो सत्रह होगा, इलेक्ट्रॉन क्या होगा तो सत्रह होगा, ठीक ना। ये धोखा नहीं है, ये मिस्टेक है, हाँ ये धोखा नहीं है, यहाँ पे घटान, हाँ तो यहाँ पर सही जवाब बीस सत्रह सत्रह। अच्छा ये हो गया तो एक सवाल और देना बनता है, अदरवाइज आप सोचेंगे। चलिए अगर ऐसे दे दे, हम ऐसे दे देते हैं, इसके पास बता दो प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी, one one one, one one zero, one zero one. बताओ इसी तीनों में से एक बताओ। भावना कौशिक वन वन जीरो बताइए। शिवम कह रहे हैं सर वन वन जीरो, गलती नहीं करने वाले हो, पक्का ठोक दिए सही जवाब, जबरदस्त जवाब रहा भाई, समय नहीं लगाते हैं आप लोग, बिल्कुल सही जवाब दिए हैं। अच्छा अगर ये बता पा रहे हैं तो ये क्या बता पाएँगे क्या, इसी के साथ एक और है वन वन और यहां पर प्लस लगा है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, यहां पर बताओ क्या होगा। हाँ यहां पर कह रहा है one one one, one one zero, zero one zero, one zero zero. ये हाँ ये आखिरी सवाल रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, जवाब दे दीजिए। हाँ सोच लीजिए, गलती नहीं होनी चाहिए। जितेंद्र, मूलचंद, हाँ भावना कौशिक, बिल्कुल गलती नहीं होना चाहिए। क्या इसका सही जवाब होगा? चलेगा ना?
क्या सही जवाब चुना आपने? डी चुना। D is the right answer, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, डी सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जेड दिया है वन, तो प्रोटॉन भी वन और इलेक्ट्रॉन की संख्या वन है, लेकिन प्लस होने का मतलब जीरो, और न्यूट्रॉन तो वन में से वन जीरो है, तो इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन जीरो और प्रोटॉन की संख्या आपकी कितनी हो गई? वन हो गई। तो प्रोटॉन की संख्या आपकी वन हो गई, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या जीरो। ठीक है, हाँ इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है। ठीक है, अब चलिए लेकर चलते हैं हम आपके पास, ए, कहते हैं ये वाला तो आप बता ही देंगे, कृत्रिम रेशा बता ही देंगे। चलिए क्लास को यहाँ पे कृत्रिम रेशा पूछा है, कृत्रिम रेशा क्या कहलाता है? नायलॉन, रेयान, पॉलिस्टर, ये जवाब दीजिए। और आखिरी सवाल था तो इसी के साथ मैं समाप्त करता हूं। विजय, क्या हाल चाल भाई? जय हिंद। इसका सी नायलॉन, कृत्रिम रेशा आप किसको जोड़ेंगे? नायलॉन की रस्सी बनाएंगे या रेयान बनाएंगे या नायलॉन बनाएंगे या पॉलिस्टर? आर्टिफिशियल फाइबर किसको कहते हैं? आर्टिफिशियल फाइबर रेयान या नायलॉन? एक्राइलिक तो हटा ही दो, पॉलिस्टर। कृत्रिम रेशा क्या होता है? देखो कृत्रिम रेशा ये जो नायलॉन है, हाँ रेयान देखिएगा है तो आर्टिफिशियल सब, लेकिन किसको मानते हैं? तो रेशा की अगर बात करता है ना तो इसके लिए हम नायलॉन को ही मानेंगे। यहाँ पर कृत्रिम रेशा पूछेगा तो सबसे ज्यादा फेमस नायलॉन है। रेयान से भी हम फाइबर का डेवलपमेंट करते हैं, यहाँ से भी कपड़े बनाते हैं। चलिए ये एक बात याद रखिएगा, अगर बिहार पुलिस कांस्टेबल की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक जो है आपके लिए बेस्ट सेलिंग की जो बुक आई हुई है Bihar police constable MD classes के नाम से, जो किताब आपको फ्लिपकार्ट पे मिल रही है, ये किताब बेहतर एक सौ पचासी रुपये प्राइस है, बहुत कम प्राइस ही है। पंद्रह प्रैक्टिस सेट है, अच्छी किताब है, शानदार किताब है। कोई भाई बंधु तैयारी कर रहा हो तो आप ले सकते हैं। ठीक है, अगर आप alp की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी कुछ सोचा जाएगा जल्दी ही कुछ नया। हाँ, ये दस बजे साइंस की क्लास, ग्यारह बजे चंदन सर की रीजनिंग और नौ बजे मैथ की क्लास जबरदस्त अंदाज में होती है। तीनों टाइमिंग याद रखिएगा, नौ दस ग्यारह। और याद रखिएगा कल से सेशन में बायोलॉजी के क्वेश्चन चलेंगे, तो जो भी बायोलॉजी के लिए एकदम धाकड़ वीर है, मजबूत इंसान, जो लोग बायोलॉजी वीर है, वो लोग कल से एकदम मौजूद हो जाएं। और किसी तरह का कोई और आवश्यकता हो तो MD Classes का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। ठीक है, चलिए इसी के साथ आज के सेशन को समाप्त करते हैं। जय हिंद, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। बिल्कुल alp के लिए भी जल्दी ही किताब आएगी, ठीक ना। जय हिंद।